आ, दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक नई स्टोरी लेकर। और दोस्तों आज की जो स्टोरी है एक मॉरल स्टोरी है, बहुत ही सुंदर कहानी है, सुनकर बहुत मज़ा आएगा। उसके अलावा इस स्टोरी में आपको कुछ नए English के वर्ड मीनिंग सीखने को मिलेंगे, उनकी करेक्ट प्रोनाउंसिएशन के बारे में पता चलेगा और जो इसका grammar का पार्ट है हम उसे बिल्कुल डिटेल में कवर करेंगे, तो एक एक स्ट्रक्चर को आप बहुत ही आसानी से सीख पाएंगे। तो चलिए दोस्तों आज की इस कहानी को हम शुरू करते हैं और सबसे पहले कहानी का टाइटल देखते हैं। कहानी का टाइटल है we should not cheat others. क्या मतलब हुआ? शुड का प्रयोग किया जाता है चाहिए के लिए, तो इस लाइन का क्या मतलब हुआ? We should not cheat others मतलब हमें दूसरों को धोखा नहीं देना चाहिए। चीट का मतलब होता है किसी से धोखेबाजी करना, तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? We should not cheat others मतलब हमें दूसरों के साथ, अन्य लोगों के साथ धोखाधड़ी नहीं करनी चाहिए। तो दोस्तों ये आज की इस कहानी का टाइटल है, शीर्षक है और अब मैं इसे पढ़ना शुरू करता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे बिल्कुल ध्यान से सुनें और यदि आपको कोई नया वर्ड या फिर नया स्ट्रक्चर देखने को मिले तो आप उसे नोट भी ज़रूर करें। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। Ratan and Mohan were good friends. क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये जो हमारा वाक्य है सिंपल पास्ट का वाक्य है। जब किसी भी वाक्य में वॉज या वर का प्रयोग किया जाता है हेल्पिंग वर्ब के रूप में और साथ में कोई भी नाउन या एडजेक्टिव को लेकर वाक्य बनाया जाता है, तो इस तरह का जो वाक्य है वो सिंपल पास्ट का वाक्य कहलाता है। तो क्या मतलब हुआ? Ratan and Mohan were good friends मतलब रतन और मोहन अच्छे दोस्त थे। They had great confidence in each other. क्या मतलब हुआ? और दोस्तों दे का मतलब होता है वे या फिर वे लोग। जब एक से अधिक लोग सब्जेक्ट में होते हैं तो वहां पर दे का प्रयोग किया जाता है, जिसका मतलब होता है वे या फिर वे लोग। They had great confidence in each other मतलब उनका एक दूसरे पर बहुत ज्यादा विश्वास था। कॉन्फिडेंस मतलब विश्वास, उनका एक दूसरे पर विश्वास था। Once they decided to enjoy their holidays together. क्या मतलब हुआ? और दोस्तों ये हमारा पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है। जब पास्ट इंडेफिनिट में कोई भी अफर्मेटिव का वाक्य बनाया जाता है तो वहां वर्ब की सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है और यहाँ पर एक और वर्ब का प्रयोग किया गया है। एंजॉय का मतलब होता है आनंद लेना, तो जब आप दूसरी वर्ब को जोड़ेंगे उससे पहले टू लगाना होता है, टू के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का यूज किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ? वंस एक बार, they decided उन्होंने फैसला किया, टू एंजॉय मतलब कि आनंद उठाने का, एंजॉय करने का, their holidays अपने हॉलीडेज का, टुगेदर एक साथ। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ कि एक बार उन्होंने फैसला किया या निर्णय किया एक अपने जो उनका हॉलीडे था, जो उनकी छुट्टियां थी, उसको एक साथ बिता, उसका एक साथ आनंद लेने का। They went out to a hill station for a week. क्या मतलब हुआ? और ये गो की सेकंड फॉर्म है वेंट और ये भी हमारा पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है। They went out to a hill station, वह हिल स्टेशन पर गए, हिल स्टेशन मतलब पहाड़ी क्षेत्र, फॉर अ वीक एक हफ्ते के लिए। चलिए आगे देखिए।
Both enjoyed their stay at the hill station. क्या मतलब हुआ? Both enjoyed their stay at the hill station मतलब दोनों ने जो उनका जो स्टे था, जो उनका जो वहाँ पर वो रुके थे, उसको इन्होंने हिल स्टेशन पर, उस पहाड़ी क्षेत्र को पहाड़ी क्षेत्र पर जो उन्होंने रुके थे, उसको उसका उन्होंने आनंद लिया। आफ्टर सेवन डेज मतलब सात दिन के बाद, they planned to return. Plan का मतलब होता है योजना बनाना। दे प्लान्ड टू रिटर्न, उन्होंने वापस लौटने की योजना बनाई। When they reached the station, when मतलब जब, when they reached the station, और रीच का मतलब होता है पहुँचना, और ये वर्ब की सेकंड फॉर्म है। When they reach the station, जब वह स्टेशन पहुँचे, to board the train, to board the train मतलब ट्रेन को पकड़ने के लिए, ट्रेन में चढ़ने के लिए, दे फाउंड अ बैग, उन्होंने एक बैग पाया, उन्हें एक बैग मिला, लाइंग पड़ा हुआ, at the station platform, station के प्लेटफॉर्म पर। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? They found a bag lying at the station platform, और लाई का मतलब है पड़ा होना, तो उन्हें एक बैग मिला स्टेशन के प्लेटफॉर्म पर पड़ा हुआ। चलिए आगे देखिए, Ratan noticed it first. Ratan ने इसको पहले नोटिस किया, मतलब पहले देखा। नोटिस का मतलब होता है कि चीज को देखना, ध्यान से देखना। रतन नोटिस्ड इट फर्स्ट मतलब पहले रतन ने उसको देखा, एंड पिक्ड इट अप, और उसे उठा लिया। पिक मतलब उठाना, पिक्ड इट अप उसे उठा लिया। ही ओपनड इट, उसने उसे खोला, एंड सॉ, और देखा, और ये सी की सेकंड फॉर्म में आप नोट कर सकते हैं। uh, उसने उसे खोला और देखा that it contained a lot of cash. Contain का मतलब होता है होना। It contained a lot of cash मतलब उसमें बहुत सारे uh, मतलब नगद रुपए थे, lot of cash and jewellery, और ज्वेलरी थी मतलब कि आभूषण थे, इन इट उसके अंदर। चलिए आगे देखिए, Ratan tried to hide it in his suitcase. क्या मतलब हुआ दोस्तों? ये जो हमारा वाक्य है ये भी पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है, और इस वाक्य में दो वर्ब का प्रयोग करके वाक्य को बनाया गया है। तो जब आप कोई भी ऐसा वाक्य बनाना चाहते हैं जहाँ दो वर्ब का प्रयोग किया जाता है, तो जो पहली वर्ब है उसको आपको टेंस के अकॉर्डिंगली यूज करना है। ये इंडेफ, पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है तो सेकंड फॉर्म का प्रयोग किया गया, और जब आप दूसरी वर्ब का प्रयोग करेंगे तो उससे पहले आपको टू लगाना है, और टू के बाद हमेशा ही वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। और हाइड भी वर्ब है जिसका मतलब होता है छुपाना। तो क्या मतलब हुआ? Ratan try to hide it in his suitcase, Ratan ने उसे अपने सूटकेस में छुपाने की कोशिश की। बट लेकिन मोहन सजेस्टेड, सजेस्ट का मतलब होता है किसी को सुझाव देना, लेकिन मोहन ने सुझाव दिया, Ratan we should not keep it with us. क्या मतलब हुआ दोस्तों? इस वाक्य में शुड का प्रयोग किया गया है और आप इस स्ट्रक्चर को नोट कर सकते हैं। शुड का मतलब होता है चाहिए। जब आप कोई ऐसा वाक्य बनाना चाहते हैं जहाँ पर किसी को किसी तरह का सुझाव या फिर सलाह दी जाती है तो वहाँ पर शुड का प्रयोग किया जाता है हेल्पिंग वर्ब के रूप में। तो क्या मतलब हुआ? Ratan we should not keep it with us, Ratan हमें इसे अपने साथ नहीं रखना चाहिए।
Somebody has missed it. और दोस्तों ये जो हमारा वाक्य है यहाँ पर हैज के साथ थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया गया है और जब हैज या हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म का प्रयोग किया जाता है तो इस तरह का जो वाक्य है वो प्रेजेंट परफेक्ट का वाक्य कहलाता है। तो क्या मतलब हुआ? और समबडी मतलब होता है कोई, समबडी हैज मिस्ड इट मतलब किसी ने ऐसे छोड़ दिया है, मिस कर दिया है। मतलब मिस का मतलब होता है किसी चीज को चूक जाना, आ, किसी चीज से चूक जाना। तो किसी क्या मतलब हुआ? समबडी हैज मिस्ड इट, किसी ने इसको आ, छोड़ दिया है या उससे मिस हो गया है। वी शुड आस्क पीपल, हमें लोगों से पूछना चाहिए, एट द स्टेशन, जो स्टेशन पर है उन लोगों से पूछना चाहिए। इफ समवन क्लेम्स, क्लेम का मतलब होता है दावा करना। और दोस्तों यहाँ वर्ब की फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग किया गया है। और मैं आपको बताना चाहूंगा, जब आप प्रेजेंट इंडेफिनिट में कोई भी इंट्रोगेटिव का वाक्य बनाना चाहते हैं और यदि वहां पर सिंगुलर हमारा सब्जेक्ट होता है तो वर्ब की फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग किया जाता है। तो ये जो हमारा वाक्य है ये प्रेजेंट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है और सब्जेक्ट जो है समवन, ये एक सिंगुलर नाउन है। तो रूल के अकॉर्डिंगली समवन सिंगुलर नाउन होने की वजह से यहाँ वर्ब की फिफ्थ फॉर्म का प्रयोग किया गया है। तो क्या मतलब हुआ? इफ समवन क्लेम्स, यदि कोई दावा करता है, and is able to tell the exact details, और वो बिल्कुल जो एग्जैक्ट मतलब जो सही डिटेल्स हैं, जो इसका ब्यौरा है वो बताता है, टेल uh, मतलब बता पाता है, एबल टू uh, का मतलब बता पाना, is able to tell the exact details. We shall hand over this bag to him, hand over मतलब हवाले कर देना, हम उसे ये बैग उसके हवाले कर देंगे। तो इस पूरी लाइन का क्या मतलब हुआ? उसने क्या कहा कि यदि कोई ये दावा करता है इसके ऊपर और वो बिल्कुल ही जो इसकी एग्जैक्ट डिटेल्स हैं, जो बिल्कुल सही जो इसकी डिटेल्स हैं, ब्यौरा है, वो बता पाता है, हम उसे इस बैग मतलब हम उस व्यक्ति को के हवाले इस बैग को कर देंगे। चलिए आगे देखिए। No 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 you are a fool, मतलब नहीं नहीं, यू आर ए फूल, आप एक मूर्ख हो। Everybody will come to claim, everybody will come to claim, और ये हमारा फ्यूचर इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है और यहाँ पर विल का प्रयोग किया गया है हेल्पिंग वर्ब के रूप में। तो क्या मतलब हुआ? Everybody will come to claim it, मतलब हर कोई इस, इस पर दावा करने के लिए आएगा, एज जैसे कि हिज ऑन बैग, अपने बैग के रूप में। आई हैव फाउंड इट, मुझे ये पाया है, सो इसलिए दिस इज माइन, ये मेरा है। रतन सैड, रतन ने कहा। चलिए आगे देखिए। मोहन सैड, मोहन ने कहा, व्हाट आर यू टॉकिंग, मतलब आप क्या बोल रहे हो। और दोस्तों ये जो हमारा वाक्य है ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। जब आप प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस में कोई भी इंट्रोगेटिव का वाक्य बनाना चाहते हैं तो वहां पर आर इज एम आर का प्रयोग किया जाता है हेल्पिंग ऑफ के रूप में। यदि सब्जेक्ट हो तो उसके साथ आर लगाया जाता है और साथ में वर्ब की फोर्थ फॉर्म। और जो ये व्हाट है ये इंट्रोगेटिव वर्ड का प्रयोग किया गया है यहाँ पर, उसको पहले मेंशन किया जाता है। तो क्या मतलब हुआ? मोहन सैड, मोहन ने कहा, व्हाट आर यू टॉकिंग, मतलब आप क्या बोल रहे हो। In case you do not want to give it to its owner, in case मतलब यदि इस मामले में you do not want to give it, आप इसको नहीं देना चाहते हो, टू इट्स ऑनर, इसके मालिक को, वी शुड डिवाइड इट, हमें इसको डिवाइड कर लेना चाहिए, शुड मतलब चाहिए, वी शुड डिवाइड इट, हमें इसे बांट लेना चाहिए, इनटू टू इक्वल पार्ट्स, दो बराबर हिस्सों में, इक्वल मतलब बराबर, दो समान हिस्सों में बांट लेना चाहिए। बोथ ऑफ us have found it, both of us have found it मतलब हम दोनों ने इसे पाया है। We have shared every moment, और ये भी हमारा प्रेजेंट परफेक्ट का वाक्य है। We have shared every moment, हमने हर मोमेंट को मतलब हर क्षण को, हर लम्हे को साझा किया है, बांटा है। एवरी फूड, हर खाना, एवरी जॉय, हर और जो हर आनंद है, हेयर टुगेदर, यहाँ पर एक साथ। देयरफॉर, इसलिए we should divide the cash, इसलिए हमें इस कैश को मतलब इस रकम को, ये जो नगद है इसको बांटना चाहिए, एंड ज्वेलरी और, और आभूषणों को, ऑल्सो इनटू टू पार्ट्स मतलब दो हिस्सों में, टू एंजॉय टुगेदर, एक साथ एंजॉय करने के लिए। चलिए आगे देखिए, I do not agree with you, और दोस्तों ये हमारा प्रेजेंट इंडेफिनिट का नेगेटिव वाक्य है और आप इसे do not भी पढ़ सकते हैं और शॉर्ट में इसको डोंट भी लिख सकते हैं, पढ़ भी सकते हैं। तो क्या मतलब और अग्री का मतलब होता है सहमत होना। I don't agree with you मतलब मैं आपसे सहमत नहीं हूँ। आई सॉ इट फर्स्ट, और ये पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य, आई सॉ इट फर्स्ट मतलब पहले मैंने इसको देखा, एंड सो इसलिए इट इज माइन, ये मेरा है। सेइंग सो ऐसा कहते हुए, Ratan kept the bag, Ratan ने बैग को रख लिया इन हिज पोजीशन, अपने कब्जे में। पोजीशन मतलब कब्जा, तो रतन ने बैग को रख लिया अपने कब्जे में। चलिए आगे देखिए, meanwhile the train arrived at the platform, और मीन वाइल का मतलब होता है इस दौरान, इस दौरान the train arrived at the platform, जो ट्रेन थी वो प्लेटफॉर्म पर आ गई, अराइव मतलब आना, ट्रेन प्लेटफॉर्म पर आ गई। Ratan and Mohan boarded it, board का मतलब होता है ट्रेन में सवार हो जाना। Ratan and Mohan boarded it, Ratan और मोहन सवार हो गए उसमें। Once they occupied their seats, मतलब जब उन्होंने अपनी जो सीट थी उसको ऑक्यूपाई कर लिया, मतलब जब उस पर वो बैठ गए। दे वर एट ईज, वो दे वर एट मतलब वो आराम से थे। And began talking to each other, और वो एक दूसरे से बात करने लगे। और दोस्तों ये बिगिन की सेकंड फॉर्म है, आप इसे नोट कर सकते हैं, इसका मतलब है शुरू करना। तो were at ease and began to talk, began talking to each other, और एक दूसरे से बात करने लगे। टाइम वॉज रोलिंग ऑन, और जो टाइम था वो गुजर रहा था। When the night fell, when the night fell मतलब जब रात हुई, दे बिगेन फीलिंग स्लीपी, उन, उन्हें नींद आने लगी। और दोस्तों फील स्लीपी का मतलब होता है नींद आना, आप इसे नोट कर सकते हैं। तो क्या मतलब हुआ, व्हेन द नाइट फेल मतलब जब रात हुई, दे बिगेन फीलिंग स्लीपी, उन्हें नींद आने लगी। चलिए आगे देखिए, आफ्टर सम टाइम मतलब कुछ समय के बाद, the train halted at the next station. Halt का मतलब होता है कुछ समय के लिए रुकना। जो ट्रेन थी, अब मतलब कुछ समय के बाद the train halted at the next station, जो ट्रेन थी वो एक अगले स्टेशन पर रुकी। सडनली अचानक, दे सॉ उन्होंने देखा, some policeman entering their compartment, उन्होंने क्या देखा कि जो कुछ पुलिसमैन हैं, जो पुलिस वाले हैं, एंटरिंग देयर कंपार्टमेंट, वो उनके कंपार्टमेंट में प्रवेश कर रहे हैं।
Ratan was frightened to see them. Frightened का मतलब होता है डर जाना, घबरा जाना। Ratan was frightened to see them, Ratan उन्हें देखकर घबरा गया। He tried to put his suitcase behind his back. क्या मतलब हुआ? और यहाँ भी दो वर्ब का प्रयोग किया गया है, पुट मतलब रखना। He tried to put his suitcase behind his back मतलब उसने कोशिश की अपने सूटकेस को अपने पीछे रखने की, बिहाइंड his back अपनी पीठ के पीछे रखने की। चलिए आगे देखिए। Ratan whispered in Mohan's ear. क्या मतलब हुआ दोस्तों? विस्पर का मतलब होता है कुछ फुसफुसाना, धीरे से बोलना, और ये सेकंड फॉर्म है। Ratan whispered in Mohan's ear मतलब रतन ने मोहन के कानों में कुछ फुसफुसाया। We are in great trouble, हम बहुत बड़ी समस्या में हैं। The police have come, police आ चुकी है। They would arrest us, वह हमें अरेस्ट करेंगे, गिरफ्तार करेंगे। And put us behind bars, और वो हमें जेल में डाल देंगे। You know, आप जानते हो, we have not stolen the bag, और ये भी हमारा प्रेजेंट परफेक्ट का बैग है, प्रेजेंट परफेक्ट का सेंटेंस है। You know, आप जानते हो, we have not stolen the bag, हमने बैग को नहीं चुराया है। और दोस्तों आप इस वर्ड को नोट कर सकते हैं, ये स्टील की थर्ड फॉर्म है, स्टोलन। स्टील मतलब चुराना, और सेकंड ये थर्ड फॉर्म है stolen. We have not stolen the bag, हमने बैग को नहीं चुराया है। चलिए आगे देखिए। Mohan said in a low voice, low मतलब धीमी। Mohan said in a low voice, Mohan ने धीमी आवाज में कहा, why do you say us, आप ऐसा क्यों कहते हो हम, एंड not me, और मी मतलब आप हम क्यों कहते हो, एंड not me, मी क्यों नहीं कहते, मतलब मैं क्यों नहीं कहते। Please don't try to involve me, involve मतलब शामिल करना, please don't try to involve me मतलब कृपया मुझे शामिल करने की कोशिश मत करिए। I have got nothing to do with the bag, मेरा बैग से कोई लेना देना नहीं है। क्या मतलब, आगे देखिए। You did not listen to me, आपने मतलब मेरी बात को नहीं सुना, और ये पास्ट इंडेफिनिट का अफर्मेटिव वाक्य है। You did not listen to me, आपने मुझे मेरी बात को नहीं सुना। When I asked you to find out the owner, जब मैंने आपको कहा मतलब कि ऑनर को ढूंढने को, and hand over the bag to him, और उसके हवाले बैग को कर देने को। Far from handing it over to the real owner, मतलब फार फ्रॉम हैंडलिंग इट मतलब उससे दूर इसको मतलब कि हवाले करने के, जो इसका रियल ऑनर था, असली मालिक था, आ, मतलब उस चीज को भूल जाओ। You even refuse to share it, मतलब आपने शेयर it with me, और आपने इस इसे मेरे साथ मतलब साझा करने से भी, शेयर करने से भी आपने इनकार कर दिया। चलिए आगे देखिए। एंड now, और अब, when you feel, जब आपको लगता है that you are going to land in an unpleasant situation, कि जब आप जा रहे हो, you are going to land मतलब आप जा रहे हो, इन एन अनप्लेजेंट सिचुएशन, एक गलत सिचुएशन में, खराब स्थिति में, you want to share the unpleasantness with me, और आप इस ये जो अनप्लेजेंटनेस है मतलब जो असुविधा है, वो आप चाहते हो कि वो यू वांट टू शेयर मतलब आप चाहते हो कि मैं वो आपके साथ शेयर करूं, with me, you want to share the the unpleasant with me, और आप उस uh, उस असुविधा को मेरे साथ शेयर करना चाहते हो। वेरी क्लेवर मतलब बहुत चालाकी। चलिए आगे देखिए।
The police saw lines of terror in Ratan's face. जो पुलिस थी उसने जो आ, मतलब कि डर का डर की जो लाइंस थी, जो रेखाएँ थी, आ, देख ली इन रतन्स फेस, रतन के चेहरे पर, एंड बिकेम सस्पिशियस। सस्पिशियस का मतलब होता है शक हो जाना। बिकेम सस्पिशियस और उसे शक हो गया अबाउट हिम, उसके बारे में। दे सर्च हिज बिलोंगिंग्स, उन्होंने उसका जो सामान था, बिलोंगिंग्स मतलब सामान, उसको सर्च किया एंड फाउंड द बैग, और उनको बैग मिल गया। दे फाउंड द बैग, उन्हें बैग मिल गया। This was the bag they had come searching for. क्या मतलब हुआ? ये वही बैग था जिसे वो ढूंढते हुए आए थे। दे अरेस्टेड हिम, उन्होंने उसे गिरफ्तार किया and sent him to jail, और उसे जेल भेज दिया। चलिए आगे देखिए। Now Ratan was repenting that he should have listen to his friend's advice. क्या मतलब हुआ? और दोस्तों रिपेंट का मतलब होता है पछताना। नाउ रतन वॉज रिपेंटिंग, अब जो रतन था वो पछता रहा था दैट की ही शुड हैव लिसन, उसको सुनना चाहिए था, टू हिज फ्रेंड्स एडवाइस, अपने दोस्त की सलाह को सुनना चाहिए था। तो दोस्तों ये आज की एक बहुत छोटी सी कहानी थी और मैं उम्मीद करता हूँ कहानी आपको अच्छी लगी होगी और मैंने यहाँ पूरी कोशिश की है आपको हर वर्ड की मीनिंग बताने की और साथ में grammar को भी ठीक से एक्सप्लेन करने की। यदि आपको आज की कहानी अच्छी लगी हो और मेरा पढ़ाने का प्रयास अच्छा लगा हो तो आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट करके जरूर बताएँ यदि आपका कोई भी सुझाव हो। यहाँ तक सुनने के लिए thank you so much, have a nice day and bye.